Google Adsense आपको बहुत बड़ा gift देने वाल है January, February 2024 में Early 2024 में ही आपकी earning स्टार्ट हो जागी और जितनी आपकी earning पहले होती थी उससे कहीं ज्यादा होगी दो-तिन पॉइंट से उन्हें आप ध्यान से जरूर सुनें अगर आपकी website है और आप Android app रन करते हैं तो आपको 68% शेर मिलता है एड्स का और 32% Google अपने पास रखता है पर 2024 जैनवरी या फैब से यही शेर ज्यादा होने वाल है Google के पास जब Google Ads में हम एड्स रन करते हैं तो दो तरह की एड्स होती है एक होती है direct ads और दूसरी होती है 3rd party ads अभी तक क्या होता था friends डेरेक्ट आइड्स और 3rd party ads दोनों का हमें equal share मिलता था 68% पर आने वाले टाइम में आपको 68% मिलेगा सिर्फ डेरेक्ट ads का और जो 3rd party ads होती है वो आपको 80% का share मिलेगा, Google से 20% रखेगा अपने पास, तो यहीं से आपको 12% का benefit मिलेगा, अब आपको ये कैसे पता लगेगा, कि कौन सी ads आपको third party से मिल रही है, या फिर direct मिल रही है, तो Google इसमें भी transparency कर रहा है, आपके Google AdSense के account में ये चीज शो करने लग जाएगी, आप आपको ये पता लगेगा, कि 68% अगर आपको मिल रहे है, तो 32% किसको मिल रहे है, मतलब आपको अभी तक सिर्फ आपका revenue शो करता था, अब आपको percentage भी उसके साथ शो करेगी, इतना पता लग जाएगा, कि यहां से आपको 68% मिल रहे है, और यहां से आपको 80% मिल रहे है, आपके सामने सारी picture clear आजेगी, गूगल कहता है कि अब मैं transparency करूँगा, जो अभी तक 20 सालों में उसने नहीं करा, वही चीज अब होने वाली है, और यह email आपके पास जरूर आ गया होगा, इसी email के बारे में मैं आपको यह सारी details बता रहा हूँ, और इसके साथ साथ जब आ हमारी ads पे click होंगे और हमें earning होगी, पर गूगल ने इसको भी change कर दिया, friends, बहुत सारी ऐसी websites होती है, जहां पे clicks नहीं होते और उनको यह लगता है कि हमारी website में traffic कम है, clicks नहीं आ रहे है और हमारी earning नहीं हो रही, तो गूगल ने इसका भी बहुत अच्छा solution निकाल दिया, अब आपको clicks की tension लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब आपको impression में पैसे मिलेंगे, और यह उनके लिए बहुत beneficial होने वाला है जिनकी websites new है, या फिर जिनकी website में ads में click नहीं आते, आप चाहे android app रन करें, या फिर website रन करें, blogger, या फिर wordpress, किसी में भी, यह सारी में उनक ads दे रहा हूँ, आपको impression के पैसे मिलेंगे, बहुत सारे लोगों को website में ads में click नहीं आते तो अब उनकी attention खतम होगी, अब कितने impression में कितने पैसे मिलेंगे, यह तो clear नहीं है, आने वाला time बताएगा, पर एक यह good news है कि अब आपको clicks की tension नहीं लेनी, अगर आपने अभी चैनल सब्सक्राइब ने करा तो subscribe के बटन पर click करें और इस bell icon को press करके all के उपर जरूर क्लिक करें, second update है Google Ads की, अगर आप Google Ads में अपनी ads रन करते हैं, अपने वीडियो को promote करने के लिए Android अपनी website को promote करने के लिए तो friends, उसमें आप जितने भी पैसे डालते थे, उसके 50 रुपीज होंगे, उस साड़े 800 रुपे में आपको ad run करनी पड़ेगी, अगर आप ads run करते हैं तो आपको 15% का नुकसान होने वाला है, अगर आप Google Adsense का use करते हैं तो आपको पता होगा, every month 21st को payment release होती है, तो अब आपको दो पार्ट में payment release होगी, exact तो Google ने नहीं बताया पर first part में आपको 68% जो direct ads के पैसी मिलेंगे, उसकी payment release होगी, second part में जो third party ads है, जिनकी percentage आपको 80% मिल रही है, उसकी आपको payment मिलेगी, पहले क्या होता था, दोनों का combined होता था और 21st को ही release कर देते थे, पर अभी ये clear नहीं है कि 21st या 22nd या 21st में ही आपको दोनों payment release होगी, पर 68% और 80%, दोनों की payment अब आपको अलग अलग release होगी, मैं जितनी भी update दे रहा हूँ, ये सिर्फ website और Android app की है, YouTube के लिए update बिलकुल नहीं है, अगर आप website रन कर रहे हैं, Android app रन कर रहे हैं, तो friends, 68% और 80% और impression प्लस आपको double payment, ये सब मिलने वाल है, पर अब आप ये सोच आपको income होगी, आपको किसी भी तरह की changes नहीं करने, जैसे आप काम कर रहे हैं, वैसे ही करते हैं, Google AdSense अपने आप next year से ये changes कर देगा, बस आपके पैनल में, Google AdSense के पैनल में आपको अलग लग अरनी शोग करेगी, date भी पता लग जागी, impression में कितना पैसा मिल रहे हैं, आ I hope आपको ये good news अच्छे लगी होगी,